नमस्ते अब्रीवन आप सबका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल पर मैं आज बनाने जारी हूं बहुत ही आसान और स्वाधिस्ट रेस्पी तो चले वीडियो शुरू करते हैं आज में बहुत ही कम चीजों से आप लोग को बेशन और सुजी का लड़ू बना करके दिखाऊंगी यह बहुत ही सब्ड़ बनता है और खाने में बहुत अच्छा लग रहा था आप लोग यह रेस्पी जरू से ट्राइब कीजिएगा 5-6 मिन के अंदर में यह लड़ू बन करके रेडी हो जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी एन हैल्दी होता है तो यह रेस्पी आप लोग जरू से ट्राइब कीजिएगा तो मैंने सुझी और बेसन का लड़ू बनाने के लिए एक कप सुझी लिया है उसी कप से एक कप में बेसन लोगी मेजरमेट ज्यादा जरूरी है आदा अदा ब्राबर लीजिएगा सुझी और बेसन और अच्छे से दोनु चीजों के हमें हाथों के सारा से मिक्स कर लेना है उसके पर से मैं यहां माइन के लिए इसमें देसी घीट आ रहे हूं थन्दा के दिन है तो घी को मैं हलका सा गरम कर ली थी फ्रेंस क्योंकि घी जम गया था और घी को अच्छे से हमें मैं देंगे ताकि हमारा लड़ू है वो रवादार बने और बहुत ही टेस्टी बन करके रेडी हो फ्रेंस यह दुकान से भी ज्यादा टेस्टी बनता है तो मैं इसका मैं चेक करने के लिए मुठी बान करके दिखाऊंगी बहुत ही कम समय में यह यूनीक सा लड़ू बन करके रेडी होता है तो मैं इसका सक्ट सा डो लगा लिए हूं उसके बास से हम इसको मुठी बानेंगे जैसे हम लोग मुठी में पेंड़ा बना तो ऐसे में मुठी में पेंड़े के साइज लंबा लंबा इसको मुठी में मोटा मोटा पेंड़ी जैसे बना करके रख रहा है यह बहुत ही अलग तरह से में मिथाई बना करके आप लोगों दिखाऊंगी जीसे बिलकुल भी बनाने ना आता होगा यह संधार लड़ू आप लोग घर पेंड़ propeti कर सकते हैं और बहुत ही कम समय में रबन करके रेडी हो जाता है तो देखिए हमारा सारा प्लेट में पेड़ा चोड़ा रबन गया है मैंने यहां कोकिंग होई लिया है रिफाइन तेल इसे अच्छे से मेडियम फ्लेम पे गरम कर लिया था और एक ही करके हम इसे सुनेरा होने तक फ्राइ कर लेंगे फ्रेंज पुलटते पुलटते हुए थोड़ा पेसेंस के साथ इसे फ्राइ करना होता है क्योंकि यह मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसे फ्राइ करना होता है 10 मिन्ट से 11 मिनिट का समय लग सकता है मीडियम फ्लेम पे ही इसे सुनेरा गोल्डन ब्राउन कीजिए इससे न अंदर तक अच यहीं हमें अर्ल प्रश ub हाओ सभाट करीं कि लिए सब थन्ड़ा है कि अब Mr. नेखाने के च्ट भी एक छुटा आधना सब्कीत में ने काल ले, जुटां इसका अने। पॉडर बनाना सब्सक्राइब हम इसे तोड लेए हैं और बहुत ही असानी से तूट जाता है उसके वास हम इसमें मिक्सिजर में डाल लेंगे और इसका फाइन पेस्ट बना लेंगे तो देखे अब मैं कितना अच्छा से इसको पीस करके रेडी कर ली हूँ और बहुत ही दानेदार बन गया है देखे अब की लुआ तो इसके लिए मैंने क्या क्या है के एक पज़व्द रहा है उसी कटुडी में एक क्टुड़ी बा नी एक कटुड़ी चीनी हमें एक दार का चास्नी बनाना है और 23 मैं ने कुट-कर के लिए था मेर परस पावडर नहीं था तो में ख़ड़ा एलाजी डार इलाजी का छिल्का निकाल करके फेक दूंगी, उसके बाद से, हम चास्वनीद चेक करने के लिए हमें एक तार के चास्वनीद देखिए, अच्छे अच्छे से चमच के सहारा से मिला लेंगे, तो देखिए अच्छे से मैं चमच के सारा से मिला ली हूँ क्योंकि चासनी गरम था हाँ जल रहा था तो मैं चमच से मिला रही हूँ ध्यान से किजिए गया फ्रेंस तो इसलिए मैं चमच से ही कर रही हूँ और अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है और जो मिक्स हो जाए तो हलक सरनि है सहरी सूजी और में मृत स्लें को लिएा कि तो सुंदतु थैसे लड़ बन रहा है इसे हमें अच्छे से हातों के सहारा से दबा दबाके लड़ बना लिए रहा है से हलका हलका हाथों के तलवें हमें इसे गुल गुल खुमाते रहना है ताकि हमारा लड्डू का अच्छा सेव हो तो देखें बहुत ही इजली बन जा रहा था यह वाला रेस भी आप लोग जरू से ट्राइ किजिएगा फ्रेंस पहली बार में भी आप लोग लड्डू बना रहे होंगे तो बहुत ही फरफेक्ट लड्डू बन करके रेडी हुआ देखें सामने से कितना अच्छा यह लड्डू बन करके रेडी हुआ थागा केमरा में भी आप लोग देख सकते हैं वैसे ही सेम प्रोसेस से हम एके करके सारे लड्डू बना लेंगे तो देखें मैं स चारे लड़ू अच्छे से बना नहीं हो इसके वसे मैं इसका फ्लेटिंग कर रही हूँ अगर आज का यह लड़ू का रेजपी आप लोग को पसंद आ रहा होगा तो प्लीज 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 चैनल को लाइक सस्क्राइब जरूर कीज़ेगा फ्लीज बहुत ही मेनस से वीड लड़ू बन करके रेड़ी है फ्रेंज लड़ू को में पास से तोड़के भी दिखाते हूं देखे किता अच्छा बन करके रेड़ी होता है यह लड़ू अगर वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज चैनल को लाइक सस्क्राइब कीज़ेगा फ्रेंज तब तक के लिए तेके रेंग, वए बाइगा